आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। आवास मिशन को 31 दिसंबर 2024 तक जारी रखने की कैबिनेट ने दी मंजूरी। मुख्यमंत्री स्व सहायता समूहों को कल करेंगे लगभग 200 करोड़ रुपए के बैंक ऋण का वितरण। शिवराज मामा की पाठशाला में मुख्यमंत्री ने विद्यार्थियों को बताई स्वतंत्रता संग्राम और राष्ट्रध्वज की विकास गाथा। और भाई बहन के पवित्र प्रेम का पर्व रक्षाबंधन प्रदेश में मनाया जा रहा है। कल भी बड़ी संख्या में बहनें भाइयों को बांधेंगी रक्षा सूत्र। अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के अंतर्गत सबके लिए आवास मिशन 31 दिसंबर 2024 तक जारी रखने की मंजूरी दे दी है। योजना के अंतर्गत 31 मार्च 2022 तक मंजूर 122 लाख से अधिक आवासों को पूरा करने के लिए वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई जा रही है। देश के शहरी क्षेत्रों में सभी पात्र लाभार्थियों को पक्का मकान उपलब्ध कराने की ये योजना केंद्र सरकार की प्रमुख योजनाओं में से एक है। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों ने इस योजना को जारी रखने का अनुरोध किया था। इससे लाभार्थी नीति निर्माण, भागीदारी में सुलभ आवास और यथास्थान मलिन बस्ती विकास के तहत पहले से स्वीकृत मकानों को पूरा करने में मदद मिलेगी। इसके लिए वर्ष 2015 से दो लाख तीन हजार करोड़ रुपए की केंद्रीय वित्तीय सहायता स्वीकृत है, जबकि वर्ष 2004 से 2014 तक ये केवल बीस हजार करोड़ रुपए थी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कल 12 अगस्त को स्व सहायता समूहों की महिलाओं से सीधा संवाद करेंगे। मुख्यमंत्री निवास पर होने वाले इस कार्यक्रम में प्रदेश के विभिन्न जिलों से लगभग 300 समूह सदस्य महिलाएँ भोपाल पहुंचेंगी। मुख्यमंत्री श्री चौहान स्व सहायता समूहों को लगभग 200 करोड़ रुपए के बैंक ऋण का वितरण भी करेंगे। सभी ग्राम पंचायत से भी स्व सहायता समूह सदस्य वर्चुअल जुड़ेंगे। कार्यक्रम का सीधा प्रसारण दूरदर्शन और क्षेत्रीय चैनलों तथा सोशल मीडिया के माध्यमों से किया जाएगा। राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन से ग्रामीण क्षेत्रों की निर्धन महिलाओं को स्व सहायता समूहों से जोड़कर उनका सामाजिक और आर्थिक सशक्तिकरण किया जा रहा है। प्रदेश के पैंतालीस हजार गांवों में लगभग तीन लाख चौरासी हजार स्व सहायता समूहों का गठन किया गया है, जिनसे लगभग तैंतालीस लाख परिवार जुड़े हैं। इनमें से लगभग सोलह लाख उन्यासी हजार परिवारों को कृषि तथा लगभग छह लाख उन्नीस हजार परिवारों को अन्य गतिविधियों से जोड़ा गया है। राज्य सरकार द्वारा स्व सहायता समूहों को पर्याप्त बैंक ऋण आसानी से दिलवाया जा रहा है। उनके उत्पादों के क्रय विक्रय के लिए आजीविका मार्ट पोर्टल बनाया गया है। इस पर समूहों के लगभग छह हजार सात सौ उत्पाद अपलोड किए गए हैं।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में कल मंत्रालय में मंत्रिपरिषद की बैठक हुई। बैठक में महिला वित्त और विकास निगम का सुदृढ़ीकरण और मुख्यमंत्री नारी सम्मान कोष का गठन तथा उसके अंतर्गत मुख्यमंत्री उद्यम शक्ति योजना का अनुमोदन दिया गया। योजना में राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन और राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन, मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना तथा मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना के लाभान्वित महिला हितग्राहियों के बैंकों से स्वीकृत प्रकरणों पर दो प्रतिशत ब्याज अनुदान दिया जाएगा। मंत्रिपरिषद ने मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना लागू करने का भी निर्णय लिया है। योजना में बाल देखरेख संस्थाओं को छोड़ने वाले 18 वर्ष से अधिक आयु के केयर लीवर्स और संबंधियों तथा संरक्षकों के साथ जीवन यापन करने वाले 18 साल तक की आयु के अनाथ बच्चों को आर्थिक सहायता दी जाएगी। मंत्रिपरिषद ने किसानों को शून्य प्रतिशत ब्याज दर पर अल्पावधि फसल ऋण दिए जाने की योजना को वर्ष दो हजार बाईस तेईस में निरंतर रखे जाने का निर्णय लिया है। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
अब हर घर की छत पर शान से फहरेगा तिरंगा। गुनगुनाए जाएंगे नव विकास के गीत। आन बान शान का प्रतीक राष्ट्रध्वज तिरंगा। आइए आजादी के अमृत महोत्सव के पावन अवसर पर इस स्वाधीनता दिवस हर घर फहराते हैं तिरंगा और लेते हैं भव्य और सशक्त भारत के निर्माण का संकल्प।
आइए हर घर फहराएं तिरंगा।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विद्यार्थियों को हर घर तिरंगा अभियान, स्वतंत्रता संग्राम, राष्ट्रीय ध्वज की विकास गाथा सुनाई और उन्हें तिरंगा फहराने के नियमों की जानकारी दी। वे कल भोपाल के मॉडल स्कूल में शिवराज मामा की पाठशाला को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने बताया कि कराची में वर्ष उन्नीस सौ इकतीस में हुए कांग्रेस अधिवेशन में पिंगली वेंकैया द्वारा तीन रंगों का ध्वज तैयार किया गया। इस ध्वज को भारत के राष्ट्रीय ध्वज के रूप में अपनाया गया। इसमें लाल रंग बलिदान का, श्वेत रंग पवित्रता का और हरा रंग आशा का प्रतीक माना गया। देश की प्रगति का प्रतीक चरखा इसके केंद्र में जोड़ा गया। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा ने वर्तमान स्वरूप में विद्यमान स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया। इसके शीर्ष पर केसरिया रंग है जो शक्ति और साहस का प्रतीक है। इसके मध्य में सफेद रंग है जो शांति और सत्य का प्रतीक है। सबसे नीचे हरा रंग है जो भूमि की उर्वरता, विकास और शुभता को प्रदर्शित करता है। ध्वज के वर्तमान रूप के केंद्र में 24 तीलियों वाला चक्र है। इस चक्र का उद्देश्य यह दिखाना है गति ही जीवन है। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने राष्ट्रीय ध्वज के विकास क्रम के संबंध में विद्यार्थियों की जिज्ञासाओं का समाधान भी किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री श्री चौहान ने मॉडल स्कूल भोपाल द्वारा हर घर तिरंगा अभियान के लिए विकसित लीफलेट का विमोचन भी किया।
मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि प्रधानमंत्री श्री मोदी ने भारत की स्वतंत्रता के पिचहत्तरवें वर्ष को उत्साहपूर्वक मनाने के लिए लोगों को तिरंगा घर लाने और इसे फहराने के लिए प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से हर घर तिरंगा अभियान आरंभ किया गया है। उन्होंने लोगों से घरों में तिरंगा फहराने की अपील की। भाई बहन के पवित्र प्रेम का पावन पर्व रक्षाबंधन आज उल्लास और उमंग से मनाया जा रहा है। इस अवसर पर बहनें अपने भाइयों की कलाई पर राखी के धागे बांधकर उनकी सुख, समृद्धि और आरोग्य की कामना करती हैं और भाई उनकी रक्षा का वचन देते हैं। पंचांग को देखते हुए बड़ी संख्या में लोग कल भी रक्षाबंधन मनाएंगे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने रक्षाबंधन पर लोगों को बधाई दी है। श्रीमती मुर्मू ने अपने संदेश में कहा है कि रक्षाबंधन भाइयों के प्रति बहनों के स्नेह और प्रेम का त्यौहार है। उन्होंने आशा व्यक्त की है कि भाई बहन के परस्पर प्रेम और विश्वास का यह त्यौहार समाज में महिलाओं के प्रति आदर और सम्मान को बढ़ावा देगा। प्रधानमंत्री ने भी रक्षाबंधन पर लोगों को बधाई दी है। प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने भाई बहन के स्नेह और विश्वास के त्यौहार रक्षाबंधन की हार्दिक बधाइयां और शुभकामनाएं दी हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी रक्षाबंधन के पर्व पर प्रदेशवासियों को बधाई दी है। उन्होंने कहा कि रक्षाबंधन भाई बहन को स्नेह की डोर में बांधने का त्यौहार है, जो उनके प्यार को और भी मजबूत बनाता है। उन्होंने कहा कि यह पर्व भारतीय संस्कृति में बेटियों के महत्व को भी रेखांकित करता है। रक्षाबंधन का दिन हमें बहनों की सुरक्षा और सम्मान का संकल्प लेने का भी अवसर प्रदान करता है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। आजादी के अमृत महोत्सव के तहत हर घर तिरंगा फहराने के व्यापक अभियान के तहत आगर मालवा जिले की बड़ागांव नगर परिषद के कर्मचारियों, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं, बीएलओ द्वारा घर घर जाकर तिरंगा वितरण कर लोगों को अपने घरों और प्रतिष्ठानों तथा दुकानों पर तिरंगा लगाने हेतु जागरूक किया गया। मंदसौर कलेक्टर गौतम सिंह के निर्देशन और सीईओ जिला पंचायत कुमार सत्यम के मार्गदर्शन में जिले में हर घर तिरंगा अभियान तेरह से पंद्रह अगस्त तक मनाया जाएगा। नरसिंहपुर में अवैध खनिज परिवहन के मामले में जब्त किए गए ट्रैक्टर को अनाधिकृत रूप से छोड़ने पर कलेक्टर रोहित सिंह ने खनिज निरीक्षक सुमित गुप्ता को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। जबलपुर में आजादी की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ अमृत महोत्सव के अवसर पर जबलपुर रेल इकाई द्वारा राष्ट्रीय झंडा रैली आयोजित की गई। बैतूल जिले के ग्राम सिमोरी में कल तिरंगा रैली निकाली गई। आतंकवादियों से मुठभेड़ करने वाले सैनिकों का सम्मान और पेड़ों को पिचहत्तर फीट लंबी राखी बांधने का कार्यक्रम पंचायत भवन में आयोजित किया गया। निवाड़ी कलेक्टर तरुण भटनागर की अध्यक्षता में कल टीएल बैठक आयोजित की गई। इस दौरान उन्होंने सीएम हेल्पलाइन की शिकायतों के संबंध में विभागवार समीक्षा की। सौ दिवस से अधिक लंबी शिकायतों को त्वरित निराकरण करने के निर्देश भी दिए। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।